Mobile एक बम की तरह फट भी सकता है। देखिए, पहले मध्य प्रदेश और फिर राजस्थान में इस तरह की खबर सामने आई। तो क्या कारण है कि Mobile एक बम की तरह फट जाता है जिसमें कई लोग गंभीर रूप से जख्मी हो जाते हैं या फिर कुछ केसेस में लोगों की मौत भी हुई है? तो कारण है बैटरी का ओवरहीटेड हो जाना या फिर शॉर्ट सर्किट। तो क्या किया जाए कि इस स्थिति का या इस खतरे का सामना न करना पड़े? कुछ सुझाव है, अगर आप इनको ध्यान रखेंगे तो ये बहुत ही अच्छा होगा। पहला तो यही कि ढेर सारे ऐप डाउनलोड ना करें। इसके अलावा अगर आप तकिए के नीचे Mobile रखकर सोने के आदी हैं तो इस आदत को अब भी इसी वक्त तुरंत छोड़ दें। गर्मी में बंद कार में Mobile गलती से भी ना छोड़ें, ये बेहद जरूरी है, इस बात को याद रखें। इसके अलावा लगातार दो तीन घंटे तक अगर आपकी फोन पर बात हो रही है तो लगातार कान में लगाकर Mobile phone दो तीन घंटे तक बात ना करें। ईयरफोन का यूज कर लें या स्पीकर का यूज कर लें। चार्जिंग के वक्त गेम ना खेलें, बातें ना करें और साथ ही डुप्लीकेट चार्जर का इस्तेमाल तो बिल्कुल भी ना करें।